नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती sanskriti pcs प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, हम बिहार स्पेशल के इस प्रोग्राम में बिहार से संबंधित विभिन्न मुद्दों की चर्चा करते आए हैं। इकोनॉमी की शुरुआत हमने लास्ट लेक्चर से किया था, जीआई टैग आप देख चुके हैं। अब ऊर्जा संसाधन को लेकर के हम चर्चा करने वाले हैं कि बिहार के प्रमुख ऊर्जा संसाधन कौन-कौन से हैं, उसका स्रोत क्या है, कौन सी संबंधित कंपनी है, उस कंपनी के विषय में भी थोड़ा सा समझेंगे। बिहार की ऊर्जा मांग कितनी है, इस बात को भी समझने की कोशिश करेंगे, और जो मांग है उसके अकॉर्डिंग पूर्ति कितनी की जा रही है, ये तमाम बातों पर हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। इसके अलावा ऊर्जा के महत्व विषय को भी थोड़ा सा देखेंगे। देखिए, प्रमुख ऊर्जा संसाधन की चर्चा करें तो सबसे पहले समझते हैं कि आखिर ऊर्जा की आवश्यकता क्यों है। देखिए, आजकल जो भी काम हो रहा है, अगर मैं आपसे बातचीत भी कर रहा हूं, आप मुझे सुन पा रहे हैं, तो आप समझिए, अगर आप मेरे मुझे मोबाइल से देख रहे हैं या आपके पास टैब है या आपके पास लैपी है, तो वह उसमें बैटरी लगा है, है ना, उसको चार्ज करना पड़ता है। वह जब तक चार्ज नहीं होगा तब तक कार्य नहीं करेगा, यानी कि ऊर्जा की आवश्यकता उसे है, है ना। उसके लिए आपको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होकर के कहीं से आएगा। हमारे शरीर को भी ऊर्जा चाहिए चलने के लिए। कुल मिलाकर के कहने का तात्पर्य है कि ऊर्जा एक ऐसी चीज है, यानी कि एनर्जी, जब तक यह उपलब्ध हम सबके पास नहीं रहेगा तो इसके बिना सारा संसाधन हमारे पास है, लेकिन सब का सब ठप पड़ जाएगा। जरा सोच के देखिए ना, आप जहां रहते हैं, आप जिस शहर में रहते हैं, जहां आप काम करते हैं, आज के समय में अगर इलेक्ट्रिसिटी चला जाए, बिजली चली गई, तो फिर क्या होगा भैया, हाई तौबा मच जाता है। इंटरनेट से हम सारा काम करते हैं, लेकिन इंटरनेट के लिए भी तो इलेक्ट्रिसिटी चाहिए। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर ऊर्जा का अपने आप में बेहद महत्वपूर्ण भूमिका आज के मानव समाज में है, है ना, चाहे वो देश हो या देश के बाहर, पूरी दुनिया में ऐसा कह सकते हैं। जीवन स्तर में सुधार और तकनीकी के विकास में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होगा। अब इसका स्रोत क्या है? ऊर्जा हमें चाहिए, लेकिन ऊर्जा हम तक पहुंचेगा कैसे, कैसे हम उसे प्राप्त करेंगे, तो इसके रिसोर्सेज क्या हो सकता है, जरा देखिए। इसके लिए सबसे पहले चीज क्या हो सकता है, खनिज तेल हो सकता है, है ना, उसके बाद कोयला हो सकता है, यह भी हमारे लिए है। लेकिन ये एक ऐसे चीजें हैं जो कि खत्म हो जाएगा आने वाले समय में, इसलिए इस पर निर्भरता हमें कम भी करना है। दूसरी, आणविक खनिज की बात करते हैं, प्राकृतिक गैस की बात करते हैं और जल एवं विद्युत ऊर्जा की बात करते हैं। तमाम चीजों को लेकर के हम देखेंगे, एक एक करके अध्ययन कर देंगे। देखिए, एनर्जी के सोर्सेज की जब हम चर्चा करेंगे तो दो चीजों पे, रिन्यूएबल एनर्जी देखेंगे और यहाँ पर हम नॉन रिन्यूएबल एनर्जी देखेंगे, ठीक है। नवीकरणीय ऊर्जा और अनवीकरणीय ऊर्जा, दोनों चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। अगर देखिए यहाँ पर विंड को लेकर के, यानी कि पवन ऊर्जा की बात करेंगे, तो पवन ऊर्जा में क्या हमें हमारा क्या कोयला खर्च हो रहा है? नहीं हो रहा है ना। क्या इससे प्रदूषण निकल रहा है, कुछ ऐसा प्रदूषित हो रहा है? नहीं हो रहा है। बल्कि प्रकृति में जो संसाधन उपलब्ध है उसी का इस्तेमाल करके हमें अपने लिए ऊर्जा का उत्पादन कर लेना है। मामला समझ में आ गया। अब हवा तो भैया है, तो हमें पवन चक्की चलाना है। पवन चक्की के माध्यम से, उस घूर्णन से हमें ऊर्जा की प्राप्ति हो जाएगा। हमें हाइड्रो पावर चलाना है, जल है हमारे पास, है ना। बिहार के क्षेत्र में देखेंगे तो बिहार में तो इतना जल है कि बाढ़ की समस्या रहता है, पूरा उत्तर बिहार डूबा रहता है, मिथिला के देखेंगे तो हाइड्रो पावर से फिर हम वहां पर बिजली के उत्पादन कर सकते हैं। सोलर, जरा सोचिए, बिहार के लोग तो भगवान सूर्य को अर्घ भी देते हैं, है ना, तो उसी भगवान सूर्य से यानी कि सन से हम क्या कर सकते हैं, जो धूप रहता है, जो वहां से सोलर एनर्जी में उसको कन्वर्ट करके हम अपने लिए ऊर्जा निकाल सकते हैं। इसके अलावा जियोथर्मल, यह भी उपलब्ध है हमारे पास, है ना। इसके अलावा बायोमास से भी हो सकता है। तो ये सारी जो है रिन्यूएबल एनर्जी के तहत आएगा। और नवीकरणीय ऊर्जा की चर्चा करेंगे तो चाहे वो तेल से हो, चाहे वो कोयला से हो, न्यूक्लियर से हो, नेचुरल गैसेज हो, ये सब देखेंगे एक समय ना, चाहे तेल हो तो तेल एक समय खत्म होगा, है ना। प्लस ये सब चीजें हम क्या करते हैं, ये देखेंगे तो भारत की ऊर्जा जरूरत का 80% जो चीजें है ना हम आयात करते हैं, बाहर के देशों से लाते हैं, चाहे वो गल्फ कंट्री से हो, चाहे वो अमेरिका से हो, चाहे वो रसिया से हो, लेकिन हम आयात करते हैं। इसीलिए हमें जोर देना है नवीकरणीय ऊर्जा पे, जिसका असीमित भंडार है। इसका असीमित भंडार नहीं है, नेचुरल गैसेस खत्म हो जाएगा, इसीलिए हमें इस पर ज्यादा जोर देना है ताकि हमारे चीजों का जो ओवरऑल कॉस्ट रहे वह भी कम हो सके। तो यहां पर आपसे मैंने चर्चा किया, गैर पारंपरिक ऊर्जा के स्रोत देखेंगे तो सौर ऊर्जा और बायोगैस, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, इसकी हमने चर्चा किया। ऊर्जा के बड़े भूभाग की प्राप्ति जो है परंपरागत ऊर्जा स्रोतों से होता है, अभी होता रहा है, लेकिन हम लोगों की एक सोच है, जैसे जैसे तकनीक का विकास हो रहा है, हम चाह रहे हैं कि गैर पारंपरिक ऊर्जा की तरफ हम लोग शिफ्ट हो जाए, है ना। समय के साथ संसाधन जैसे आएगा, तकनीक आएगा, हम ऐसा कर पाएंगे। अब इसके लिए क्या हो रहा है, अगर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत पर हम चलते हैं, हम कोयला से एनर्जी चाहते हैं, तो भाई कोयला आपको भंडारण भी करना पड़ेगा, कोयला का खनन भी करना पड़ेगा। खनन करते हैं, कारखाने में जाते हैं आप, जमीन के नीचे धंस जाता है वो, उसमें बहुत सारे कर्मचारियों की मृत्यु हो जाती है, सब सुनते रहे होंगे आप। तो इसका भंडार भी एक तो सीमित है, वहां से परिष्कृत करके निकाले तो भंडारण करने की अलग समस्या है, और ये निश्चित तौर पर अगर भंडार सीमित है तो एक ना एक दिन यह समाप्त हो जाएगा। इसके अपने प्राकृतिक नुकसान भी हैं, है ना। तो ये सारी चीजें भी है। अब यहाँ एक डेटा देखना है हमें, आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार वर्ष 2022-23 में बिहार की ऊर्जा की स्थिति, ध्यान दीजिएगा, हमने कहा आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 Bihar का लेना है और उसके अनुसार हमें 2022-23 की बात करेंगे, है ना। पिछले एक वर्ष में क्या हुआ था, इन चीजों पर बिहार में ऊर्जा की स्थिति क्या रहा इसको देखेंगे। कुछ फैक्ट है, फैक्ट मैं बताता चलूंगा, जो चीजें समझाने का था समझा चुका हूं, फैक्ट यहां बताता चलूंगा। स्क्रीनशॉट लेना है तो नोट कर लीजिएगा, लिखना हो तो लिख लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है क्योंकि एज it is data आपसे पूछ दिया जाएगा। और जब भी आर्थिक सर्वेक्षण से पूछा जाता है तो ध्यान रखिएगा, सीधा का सीधा bpsc जाके ऐसा लगता है मानो कॉपी पेस्ट कर देती है एग्जाम हॉल में, मतलब आपके प्रश्न पत्र में रहेगा, इसीलिए आपके लिए डेटा ज्यादा जरूरत है, तो मैंने वैसा ही रखा। देखिए ऊर्जा की चरम मांग कितना रहा है तो 6880 मेगावाट बिहार में रहा है। ये आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 से हमें पता चला है कि 2022-23 में बिहार की ऊर्जा के मांग इतना था, डिमांड इतना था 6880 मेगावाट। अब भैया इतना डिमांड था तो हम यह भी तो देखेंगे कि पूर्ति बिहार के द्वारा कितना किया जा रहा है, तो पूर्ति जो डिमांड था उस डिमांड के लिए सप्लाई कितना हुआ तो 6738 मेगावाट। तो आप मुझे बताइए कि ऑलमोस्ट डिमांड को पूरा कर दिया गया कि नहीं बिहार के द्वारा कर दिया गया। ये बात हमें आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 से पता चलता है। ये मामला समझ में आ गया। ये डेटा आप ध्यान रखिएगा। एक समय हुआ करता था कि डिमांड भी बिहार का बहुत कम था, हालांकि जितना भी डिमांड था वह बिल्कुल भी पूरा नहीं हो पाता था, क्योंकि तकनीक नहीं था, इतने संसाधन नहीं थे कि उसकी पूर्ति की जा सके। और प्रश्न पहला वाला कि डिमांड क्यों नहीं था? भैया डिमांड कब रहेगा? जब शहरीकरण होगा, जब वहां पर इंडस्ट्री लगेगा, तरह तरह के काम होंगे, इनोवेशन होगा, नवाचार की स्थिति होगा, तभी तो होगा। लेकिन बिहार में शहरीकरण का दर बहुत कम है, पलायन ज्यादा है। लेकिन समय के साथ जैसे ही आधारभूत संरचना का विकास हुआ, पुल पुलिया बनने लगा, रोड बना, इंडस्ट्री लगने शुरू हो गए, शहरीकरण हुआ, कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हो गया, तो बताइए इन सभी चीजों के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होगा ना। इसीलिए मांग बढ़ता गया और समय के साथ जो है बिहार सरकार विभिन्न प्रोजेक्ट पे काम करते रही, ऊर्जा की जरूरतों को पूरा करने के लिए कार्य किया गया, केंद्र सरकार से भी मदद मिला, तो यहाँ पर विभिन्न तरह के प्रोजेक्ट चले और जो मांग था उसकी पूर्ति भी की गई। आज बिहार की स्थिति यह है कि लगभग जितना मांग है उतना पूर्ति हो जाता है, कुछ तो सरप्लस होता है तो बिहार सरकार बाहर भी भेज देती है, बेच भी लेती है। मामला समझ में आ गया। वर्ष 2023-24 में ऊर्जा की चरम मांग पूर्ति जो है 7576 मेगावाट पहुंच गई है। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 बिहार में ताप विद्युत ऊर्जा का उत्पादन, ताप विद्युत ऊर्जा का उत्पादन देखेंगे तो अड़सठ दशमलव नौ प्रतिशत रहा है। नवीकरणीय ऊर्जा का उत्पादन की अगर चर्चा करेंगे तो वह इकतीस दशमलव एक प्रतिशत है। अच्छा है, बुरा नहीं है, इकतीस दशमलव एक प्रतिशत बुरा नहीं है, हाँ पर संतुष्टदायक नहीं है, अभी बहुत ज्यादा स्थिति इसमें अच्छा करना है। क्यों कह रहा हूं, क्यों कह रहा हूं, देखिए यहां पर नवीकरणीय, भाई आपको हाइड्रो पावर पे काम कीजिए ना, क्या दिक्कत है, आप बायोमास पे कीजिए ना, आप कहेंगे सोलर पे काम कीजिए ना, है ना। बिहार ऐसा क्षेत्र है जहां पर पानी ही पानी है, पूरा मिथिला भरा पड़ा है, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, कोसी, बिहार का शोक, गंगा बीचों बीच होकर के निकलती है, समझ सकते हैं। तो कुल मिलाकर के आपके पास जल है, तो आपके पास हाइड्रो पावर की क्षमता है। अगर आप देखेंगे सोलर के लिए, बिहार का भौगोलिक स्थिति ऐसा है कि लगभग वर्ष भर धूप रहता है, तो आप लगाइए छतों पर सोलर पैनल, ठीक है। बायोमास की स्थिति, भाई एग्रीकल्चर स्टेट है वो, तो बायोमास की स्थिति यहां पर रहेगा। इन तमाम चीजों पर अगर आप गौर करेंगे तो आप कहेंगे नहीं बाबा ये इकतीस प्रतिशत तो ठीक है, लेकिन इसको तो फिफ्टी सिक्सटी पर जाना चाहिए था। समय के साथ जैसे जैसे तकनीक बढ़ेगा, संसाधन बढ़ेगा, चीजें बेहतर होता जाएगा। तो ये चीजें कहां से पता चलता है? आर्थिक सर्वेक्षण दो हजार तेईस चौबीस से। मामला क्लियर हो गया। आगे बढ़े, आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार वर्ष दो हजार पच्चीस छब्बीस में कुल ऊर्जा उत्पादन में ताप विद्युत ऊर्जा का अंश यहां पर कहा गया है पैंसठ दशमलव तीन प्रतिशत होगा। होगा, भविष्यकाल की बात है। अब इसे कैलकुलेट करके हमने रख लिया है चीजों को देखते हुए, डेटा को देखते हुए कि इतना हो सकता है। ये पच्चीस छब्बीस की बात की गई है, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर 25-26 के लिए कि ताप विद्युत ऊर्जा का जो यहाँ पर अंश है वो 65.3 परसेंट होगा, जो कि अभी अड़सठ दशमलव नौ प्रतिशत है, यानी कि ये घटेगा। मामला समझ में आ रहा है, तीन प्रतिशत घटेगा, तो भैया तीन प्रतिशत कहां बढ़ेगा? यहां बढ़ेगा, यानी कि ये पैंतीस चौंतीस पैंतीस के आसपास जाएगा। तो क्या देखा आपने, नवीकरणीय ऊर्जा के उत्पादन में का जो अंश है उसमें वृद्धि हो रहा है। क्यों वृद्धि हो रहा है? तकनीक आ रहे हैं। तो तकनीक आ रहे हैं तो जो नेचुरल रिसोर्सेज हमारे पास है उसका उपयोग किया जाएगा ना, यही बात है। चलिए आगे बढ़ जाए। नवीकरणीय ऊर्जा का अंश मैंने कहा था ना पैंतीस प्रतिशत के आसपास चला जाएगा, चौंतीस दशमलव सात प्रतिशत हो गया, ये होगा, ये कहा गया है। राज्य में प्रति व्यक्ति विद्युत उपभोग वर्ष 2021-22 में तीन सौ उनतीस किलोवाट घंटा रहा है। हालांकि इसमें विस्तार होगा समय के साथ, जैसे जैसे शहरीकरण होगा इसमें बढ़ावा देखने को मिलेगा, बढ़ावा देखने को मिलेगा। राज्य में वर्ष 2022-23 में सर्वाधिक बिजली खपत वाले जिले की बात चर्चा करते हैं। ये पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है और ये भी नोट कर लीजिए अलग से। क्रम देखिएगा, पटना सबसे ज्यादा डिमांड, पटना क्यों भाई, बड़ा नगर निगम है, है ना, सारा इंडस्ट्री वहां लगता है, राज्य की राजधानी है, जनसंख्या घनत्व तो ज्यादा है, तो यहां पर पटना रहेगा। पटना के बाद गया, वही महानगर है, वहां पर भी पर्यटन आते हैं, तो ये सारी चीजें। उसके बाद मुजफ्फरपुर, बिहार की औद्योगिक राजधानी जो है मुजफ्फरपुर को कहा जाता है, तो यहाँ पर ये भी रहेगा। ये सब जगह सर्वाधिक वाला है, बिजली ज्यादा खपत होता है, डिमांड यहाँ ज्यादा है। और वर्ष 2022-23 में कम बिजली खपत वाले जिले, एक सांस में बताइए कम बिजली खपत वाला जिला कौन सा होगा? जहां पर जनसंख्या कम होगा, जनसंख्या घनत्व तो कम होगा, जहां का क्षेत्रफल कम होगा, जहां पर जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन कम होगा, जहां पर शहरीकरण कम होगा, यही सब चीजें ना कम बिजली की डिमांड करेगी। तो हो गया ना शेखपुरा, अरवल, शिवहर, छोटा छोटा डिस्ट्रिक्ट। मामला आ गया, मामला समझ गए। याद करने का तरीका है, लॉजिक लगाएंगे चीजें आसान हो जाएगा। अब चलिए यहां पर बिहार में ऊर्जा के अभिकरण कार्यशील कितने हैं? देखिए, बिहार राज्य विद्युत बोर्ड वर्ष 2012 में इसे पांच कंपनियों में क्या कर दिया गया, विभाजित कर दिया गया क्षेत्र के आधार पे कि भैया तुम फलाना डिस्ट्रिक्ट को देख लो, तुम इस अमुक एरिया को देखो, तुम अमुक एरिया को देखो। इस आधार पर यहां पर बीएसईबी को वर्ष 2012 में कितने में, पांच भाग में विभाजित कर दिया गया, बंटवारा कर दिया गया कि एक ही साथ मत देखो, पूरा काम गड़बड़ हो जाता है, सही से देखो। बिहार राज्य विद्युत होल्डिंग कंपनी लिमिटेड यानी कि BSPHCL, इसके अलावा बिहार राज्य विद्युत उत्पादन कंपनी लिमिटेड, इसके अलावा बिहार राज्य विद्युत संचरण कंपनी लिमिटेड, उत्तर बिहार विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड। ध्यान दीजिएगा, वितरण डिस्ट्रीब्यूशन का काम दिया गया किसको, उत्तर बिहार को। अब बताइए कहां करेगा, बिहार के उत्तरी हिस्सा में, दरभंगा, मधुबनी, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, वैशाली, मुजफ्फरपुर, कहां ये उत्तर बिहार विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड। अब देखिएगा, आपके घर में अगर आप दरभंगा, मधुबनी, सहरसा, सुपौल के रहने वाले हैं, इस कंपनी के द्वारा बिल आता होगा। किसके द्वारा, एनबीपीडीसीएल, यही बिल देता होगा। और दक्षिण बिहार विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड यानी कि एसबीपीडीसीएल, यानी कि अगर आप गया, नवादा, औरंगाबाद, कैमूर, रोहतास, इन सब जगहों के होंगे तो आप देखिएगा आपको इस कंपनी के द्वारा बिल जाता होगा, बिजली का बिल। ऐसे भी समझना है चीजों को। तो इन दोनों को क्या कर दिया गया, वितरण की जिम्मेदारी दी गई और इनको कहा गया कि भैया उत्पादन देखो, तुम तुम क्या देखो, तो तुम जरा संचरण का देखो, तुम होल्डिंग का काम देखो, ये सब इस सबको बांट दिया गया तीन भाग में, और दो को कहा गया तुम लोग बांटो अब दोनों जगह पर। ये मामला समझ में आ गया, ऐसे समझना है। बिहार के प्रमुख ताप विद्युत केंद्र के विषय में समझते हैं, यहां पर उसके विषय में और थोड़ा थोड़ा जानकारी यहां दिया गया है, आप इतना भी पढ़ लेंगे काम चल जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा है, बरौनी का हम लोग चलते हैं बेगूसराय में, Barauni thermal power station BTPS। देखिए परियोजना का डिजाइन और निर्माण रूसी सहायता से बिहार के बेगूसराय के बरौनी क्षेत्र में किया गया था। रूस हमारा हमेशा ही साथ देता रहा। उस वक्त जब ये रूस जो था सोवियत संघ हुआ करता था, भाई नब्बे के दशक में जाके रूस हुआ ना, उससे पहले तो सोवियत संघ था, तो उसी समय इसने मदद किया था भारत सरकार को, उसी के तहत बरौनी में ये लगाया गया था थर्मल पावर स्टेशन। ठीक है, देखिए उन्नीस सौ बासठ में ही है ना, उस वक्त तो सोवियत संघ ही था, तो उन्नीस सौ बासठ में इसका संचालन शुरू हुआ, तो बरौनी तेल रिफाइनरी ने इसके लिए ईंधन और कच्चा माल उपलब्ध कराना शुरू कर दिया, क्योंकि बरौनी में आप जानते हैं रिफाइनरी भी है। ठीक है, कांटी बिजली उत्पादन निगम लिमिटेड, इंपॉर्टेंट है ये Kanti, George Fernandes thermal power plant, स्थापना उन्नीस सौ बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के कांटी प्रखंड में स्थित है। झारखंड की कोयला खदानों से इस कोयला आधारित बिजली संयंत्र के लिए कोयला उपलब्ध इसके लिए होता है। इसके अलावा यह संयंत्र बिहार के उत्तरी भागों को बिजली प्रदान करता है। क्यों? देखिए यहाँ पर क्या था, यहाँ पर मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर ध्यान देना है उत्तर। Kanti thermal power station NTPC को सौंप दिया गया है। इसके अलावा Kahalgaon super thermal power station Kahalgaon Bhagalpur जिला में है, बिहार में, ये इंपॉर्टेंट है। मैं एक बार ये सब पहले भी आपको बता चुका हूं कहां कहां कौन चीजें हैं, ये सारी चीजें। तो उन्नीस में इसे चालू किया गया और उन्नीस सौ बानवे में इसका संचालन शुरू हो गया। बिजली सहित के लिए कोयला ईस्टर्न कोल फील्ड्स लिमिटेड के राजमहल कोयला क्षेत्र से प्राप्त किया गया। पानी का स्रोत जो गंगा नदी रखा गया है। और यहाँ पर देखेंगे पटना थर्मल पावर प्लांट की देखेंगे तो पटना जिला के करबिघिया में स्थित है। बिजली संयंत्र काफी छोटा है, फिर भी यह बहुत पुराना अपने आप में है। और यहाँ पर देखेंगे Barh super thermal power station, आजकल बहुत चर्चा में रहता है ये। चौसा में दो ग्रीन फील्ड विद्युत परियोजनाओं के विकास के लिए समझौता हुआ। चौसा यानी कि बक्सर, चौसा वही जगह है जहां से गंगा नदी एंट्री मारती है बिहार में। ऐसे रिवीजन करते रहना है, जगह का नाम कहीं आ जाए कुछ आ जाए, क्योंकि बक्सर में है, बक्सर से ही जाती है ना गंगा, एंट्री मार लेती है बिहार में जो उत्तर प्रदेश को छोड़ते हुए, तो वो चौसा ही जगह है, ध्यान रखिएगा। बक्सर के लिए सलुज हाइड्रो इलेक्ट्रिक कॉर्पोरेशन यानी तेरह सौ बीस मेगावाट के साथ नवंबर 2015 में एक समझौता हुआ था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मार्च 2019 में इस परियोजना की आधारशिला रखी। नबीनगर सुपर थर्मल पावर परियोजना बिहार के औरंगाबाद जिले के नबीनगर तालुका में स्थित है। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, है ना, ये ध्यान रखिएगा कि नरेंद्र मोदी साहब ने 2019 में परियोजना की आधारशिला रखी थी। बिहार राज्य जल विद्युत निगम लिमिटेड BHSPC, बिहार राज्य जल विद्युत ऊर्जा निगम को उन्नीस सौ बयासी में बिहार सरकार के उपक्रम के रूप में कंपनी अधिनियम के तहत पंजीकृत किया गया था। कुछ चीजें हैं इससे संबंधित, कुछ बातें हैं, उसको आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लेकर के रख सकते हैं। मैं चाह रहा था कि आपको एक एक लाइन में बता दूं ताकि यहां से यदि प्रश्न बन जाता है, मान के चलते हैं, तो आप कम से कम पढ़े हुए होंगे। ठीक है, कंपनी का मुख्य उद्देश्य क्या है? सभी प्रकार की नवीकरणीय ऊर्जा, ध्यान दीजिएगा, नवीकरणीय ऊर्जा परियोजनाओं जैसे कि जल विद्युत, सौर पवन, बायोमास आदि की योजना बनाना, बढ़ावा देना, व्यवस्थित करना, शुरू करना, समन्वय करना, वित्त पोषित करना, स्थापित करना, विकसित करना और व्यवसाय में संलग्न होना। बिहार में कुल तेरह जल विद्युत परियोजनाएं चालू हैं। उत्पादन कितना? चौवन दशमलव तीन मेगावाट विद्युत। अब जरा एक बार इसको तोड़ के ब्रेक करके देख लेते हैं। यहां पर देख लीजिए, ये क्या मैंने कहा, जल विद्युत, जल विद्युत परियोजना। मैंने पहले भी कहा बिहार में जल की प्रचुरता है, नदियां काफी है, खास करके उत्तर बिहार में। तो भैया क्या होगा, जल विद्युत परियोजनाएं आप करो, यहां से बिजली उत्पन्न करो, है ना। तो तेरह ऐसा स्थापित किया गया है, चौवन दशमलव तीन मेगावाट विद्युत जो है यहां से उत्पादन हो जाता है बिहार को। यहां पर बताया गया है कि कौन कौन सा केंद्र है, यहां पर बताया गया है कि कौन कौन से जिला में है, और यहां पर बताया गया है कितने मेगावाट का होता है। मामला समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर देख सकते जैसे कोसी, बिहार का शोक कहते हैं कोसी नदी, तो यहीं पर एक जल विद्युत केंद्र बनाया गया है, सुपौल डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है और उन्नीस दशमलव दो मेगावाट यहाँ से उत्पादन होता है। ऐसे ही अगर देखेंगे पूर्वी गंडक, गंडक भी बाढ़ लाता है तो एक वहां पर परियोजना बनाया गया, पश्चिम चंपारण में है, पंद्रह मेगावाट यहाँ से आता है। इसके अलावा बाकी सारे छोटे छोटे हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर देखेंगे तो बिहार नवीकरणीय ऊर्जा विकास अभिकरण ब्रेडा, ये चर्चा में रहता है, इंपॉर्टेंट हो सकता है। मुख्य उद्देश्य क्या है? बिहार में नवीकरणीय ऊर्जा उत्पादन को बढ़ावा देना। वर्तमान में इसके अधीन निम्न कार्य संचालित किए जा रहे हैं। सरकारी भवनों पर रूफ टॉप सोलर विद्युत संयंत्र, नवीकरणीय ऊर्जा को बढ़ावा देना है।
तो जितने भी सरकारी कार्यालय हैं, तो सरकारी कार्यालय के, है ना, छत पे सोलर पैनल लगाओ भैया, और यहां से क्या करो, कम से कम ये कार्यालय वगैरह में बिजली अपना अपना उत्पन्न हो जाए। तो ये चीजें यहाँ पर। निजी आवासीय भवनों पर रूफटॉप सोलर विद्युत संयंत्र, इसके अलावा निजी आवास के तरफ भी इसका विस्तार हो रहा है, वहां भी सोलर पैनल लगाया जा रहा है। प्लवित सौर ऊर्जा संयंत्र, सोलर वाटर पंप और सौर स्ट्रीट लाइट, जो सड़कों पर लाइट रहता है, तो देखते होंगे बिहार में जाते होंगे तो गली में आप गए, आपका घर का रास्ता इधर से है, ऐसे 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 रास्ता जा रहा है, यहाँ पर एक सोलर लाइट लगा होगा, ये लाइट ऐसे यहाँ लगा होगा और एक यहाँ पर बड़ा सा पैनल लगा होगा, सोलर पैनल, यहाँ से चार्ज हो रहा है, ये जा रहा है, आप इधर से चलते हुए घर की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, इधर से लाइट आ रहा है रास्ते पे, ठीक है। तो ये सौर स्ट्रीट लाइट भी इसके तहत इसी को दिया गया है। नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में लखीसराय के कजरा और भागलपुर के पीरपैंती में सौर विद्युत परियोजना प्रारंभ की गई है। जल निकायों पर सौर विद्युत संयंत्र के तहत पटना के, ध्यान देना है, विक्रम लेक पर, विक्रम झील जो है उस पर दो मेगावाट का संयंत्र लगाने की एक योजना है। बिहार में परमाणु विद्युत संयंत्र नवादा के रजौली में लगाने की योजना है। एकदम इंपॉर्टेंट है भाई साहब, इसको नोट कीजिए। और अगर ऐसा होता है, जो कि परियोजना है, होगा ही, क्योंकि इस फाइनेंशियल ईयर बहुत पैसा दिया गया है। कितना दिया गया है वित्त वर्ष इस बार जो हुआ है तो उसमें पैसा दिया गया है उनसठ हजार करोड़ रुपया बिहार को बजट में केंद्र सरकार ने दिया है। तो इस बार ये लगने की चांसेज हैं। बिहार सरकार के सात निश्चय के लक्ष्यों में ऊर्जा संबंधित लक्ष्य हर घर बिजली लगातार को पूरा कर लिया गया है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के आपने देखा कि ऊर्जा के स्रोत को लेकर के हम लोगों ने चर्चा कर लिया। बिहार में ऊर्जा के संबंधित जितने तमाम बिंदु हो सकते थे सबको विस्तार से हम लोगों ने पढ़ लिया। ज्यादा ना भी पढ़े ना, इतना बस रिवीजन कर लीजिएगा, एक दो बार पढ़ लीजिएगा, यहां से एक प्रश्न आ जाएगा। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही। लेक्चर कैसा लगा लिख करके जरूर बताइए। क्या क्या टॉपिक और इकोनॉमी में लगता है आपको कराया जाना चाहिए, ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके बता दीजिए। आखिरी कुछ दिनों में वो भी करा करके कंप्लीट करा दूंगा। आज के लेक्चर में इतना ही। अपना बेहद ख्याल रखिए। बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much.